दोस्तों, आप लोग बार बार कमेंट कर रहे हैं कि दस हजार के अंदर अंदर कोई मॉनिटर बता दीजिए Video Editing के लिए, या फिर फोटोशॉप कोरल ड्रॉ चलाना है उसके लिए दस हजार के अंदर अंदर का कोई अच्छा मॉनिटर बता दीजिए। तो ये वीडियो बिल्कुल उसी के बारे में होने वाली है। इस वीडियो के अंदर हम लोग दस हजार के अंदर आने वाले सभी एक अच्छे मॉनिटर के बारे में बात करेंगे, जो कि आपके लिए Video Editing के लिए, कोरल ड्रॉ फोटोशॉप चलाने के लिए, ग्राफिक डिजाइनिंग करने के लिए, कोई भी काम करने के लिए आप इसको बिल्कुल भी यूज कर सकते हैं। समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें, बहुत ही काम की वीडियो होने वाली है। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और कमेंट करना ना भूलेंगे, क्योंकि सारी की सारी वीडियो जो है आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही आती हैं। आइए दोस्तों, हम लोग आगे बात करते हैं, समझते हैं कि ये कौन-कौन से मॉनिटर हो सकते हैं। सबसे पहला जो मॉनिटर है एसर का हम लोग ले रहे हैं, क्योंकि ये मॉडल मेरे पास सत्ताईस इंच के अंदर है और ये सेम ही मॉडल जो है आपको बाईस इंच में भी मिल जाएगा। मॉडल चेंज होता है लेकिन सेम लुक, सेम चीज, सेम सीरीज जो है आपको मिलेगा। बाईस इंच के अंदर, चौबीस इंच के अंदर और सत्ताईस इंच के अंदर मिल जाएगा। तो इसके अंदर बाईस इंच, अगर हम इसके बेजल की बात करें तो जैसे कि इमेज में आपको तीन साइड जो बेजल है बहुत कम इमेज में दिखाई देता है, बट ऐसा रियल में नहीं है। मैंने इस पर वीडियो बना रखा है, एक्चुअल रिव्यू बना रखा है, चाहे तो आप चैनल पे जाकर के देख सकते हैं। दिखने में इमेज में कम लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा जब ये ऑन होता है तो थोड़ा सा बेजल इसमें बाकियों से थोड़ा ज्यादा दिखता है, लेकिन उसके अलावा कलर एक्यूरेसी बहुत अच्छी है। काफी लोग इसको बाय के और कहते हैं कि अच्छी नहीं है, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि इसके अंदर सेटिंग्स बहुत ज्यादा दिया हुआ है। थोड़ा सा आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको सेट करें। इसके मेनू में जाकर के सेट करने के बाद हम लोग यूज कर रहे हैं एडिटिंग में बहुत ही बेहतरीन लैपटॉप ये परफॉर्म कर रहा है। पिछले करीब चार से पांच महीने हो गए, इसलिए मैं लगातार इसको लेकर के आता हूं, क्योंकि सस्ते में ये बहुत अच्छा जो है मॉनिटर हो सकता है। अगर सबसे पहले हम माइनस की बात करें कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, क्या कमी है, तो कमी इसके अंदर सबसे बड़ी यही है कि ये जो मॉडल है, ये कोई भी मॉडल वॉल पे सेट या फिर स्टैंड पे सेट नहीं होगा, वॉल पे सेट नहीं होगा, ये अपने ही स्टैंड पे सिर्फ टेबल पे रखा जाएगा। एक यही प्रॉब्लम है। वॉल पे लगाने वाला वॉल माउंट जो होता है वो लगाने के लिए इसके अंदर जगह नहीं है। इसके अलावा बाकी प्राइस वाइज बहुत अच्छा है और Video Editing के लिए या फिर ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए जितने भी सारे काम हैं उसके लिए आईपीएस पैनल का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। फुल एचडी, कम से कम फुल एचडी का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये सारे के सारे मॉनिटर जो है मैंने आईपीएस पैनल के साथ लिया हुआ है, फुल एचडी के साथ में लिया हुआ है। तो ये बाईस इंच का मॉनिटर एसर का इक्कीस पॉइंट फाइव इंच है, वैसे बाईस इंच के अंदर हम इसको मानते हैं। एच ए दो सौ बीस क्यू मॉडल है, full H D IPS ultra slim के अंदर ये आता है। स्लिम तो है, वाकई में बहुत स्लिम होता है, मात्र सिक्स पॉइंट सिक्स एम एम की इसकी थिकनेस होती है जो कि बहुत कम होती है। ये एलईडी बैकलाइट टेक्नोलॉजी है इसके साथ में, जो कि इस काम के लिए बहुत ही बेहतरीन हो सकता है। प्राइस की बात करें तो Amazon पर इसका प्राइस इस वक्त चल रहा है आठ हजार तीन सौ पचास रुपए।
और सेम मॉडल जो है आपको अगर Flipkart पे देख रहे हैं तो इस वक्त Flipkart पे नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए चल रहा है। तो कभी वही सेम चीज Flipkart पे बहुत सस्ता होता है, Amazon पे महंगा होता है, और वही चीज कई बार जो है Amazon पे महंगा होता है, Flipkart पे सस्ता होता है। तो सभी का लिंक मैं दे रहा हूं, एक बार कंपेरिजन करें, उसके बाद जहां सस्ता मिलता है वहां बाय करें। और वहीं पर मैं यूट्यूब स्टोर का भी लिंक दे रहा हूं, राइट हैंड में जो है आपको दिखाई दे रहा होगा यूट्यूब स्टोर का लिंक, उस पर भी क्लिक करके एक बार चेक करें, जहां पर सस्ता मिलता है वहां से आप बाय करें। उसके बाद जो है यही मॉडल 24 इंच के अंदर अगर मैं बात करूं तो 24 इंच के अंदर बाकी सारी सेम चीज है। Amazon पर नौ हज़ार छह सौ निन्यानवे नौ हज़ार सात सौ रुपए का है और Flipkart पे 9700, यानी कि यहां पर जो है 24 इंच के अंदर दोनों का रेट लगभग लगभग सेम ही है, सेम ही माना जाएगा। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो मॉडल है सैमसंग का, बहुत लोग सैमसंग को पसंद करते हैं। तो सैमसंग 24 इंच के अंदर अगर आप फुल एचडी का लेते हैं, आईपीएस वाला 75 हर्ट्ज के अंदर बिल्कुल बेजललेस ये भी आपको मिल जाएगा। आईपीएस पैनल के साथ में ही है, एएमडी फ्री सिंक के साथ में आता है, फ्लिकर फ्री है, एचडीएमआई डी सब के साथ में आता है। और जो पिछला जो मॉडल आपने देखा एसर का, उसके अंदर आपको वीजीए पोर्ट और एचडीएमआई मिलेगा, इसके अंदर एक डिस्प्ले पोर्ट मिलेगा और एचडीएमआई मिलेगा। तो कहीं ना कहीं आप अपने रिक्वायरमेंट के, आपके मदरबोर्ड में किसकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप मॉनिटर को खरीदें। तो 24 इंच के अंदर अगर हम सैमसंग की बात करें तो ये 9400 रुपए का फिलहाल Amazon पर अवेलेबल है और Flipkart पर भी इस वक्त ये जो है 9400 रुपए का ही अवेलेबल है। तो जिस पर आपको सुविधा मिले वहां से आप जो है बाय कर सकते हैं। उसके बाद 22 इंच भी अवेलेबल है। 22 इंच सेम ही मॉडल जो है आपको 8100 रुपए में मिल रहा है। तो जिनको बजट का इशू उतना नहीं है या 22 इंच ही चाहिए तो आप जो है Flipkart से जो है आप बाय कर सकते हैं। 22 इंच Flipkart पर है, आपको ध्यान रखना होगा, सभी का लिंक मैं दे रहा हूं। उसके बाद जो है एलजी में आ जाते हैं। काफी लोग एलजी पर भरोसा करते हैं कि नहीं मॉनिटर हमें एलजी में चाहिए। तो एलजी का ये जो मॉडल है बड़ा ही फेमस मॉडल है, क्योंकि इसका स्टैंड वगैरह बहुत ही खूबसूरत होता है, बेजल वगैरह बहुत ही कम होता है। LG 22 MP sixty eight V Q model होता है ये, 22 इंच के अंदर 55 सेंटीमीटर का ये फुल एचडी का मॉनिटर होता है, आईपीएस पैनल के साथ में ही है। वीजीए पोर्ट, एचडीएमआई, डीवीआई ये सारे पोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। ऑडियो आउट के लिए भी पोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा बहुत ही कम प्राइस के अंदर, क्योंकि 22 इंच में है, 8500 रुपए का आपको Amazon पर देखने को मिल जाएगा। एलजी के अंदर ही Flipkart पे अगर हम आते हैं तो थोड़ा सा दूसरा मॉडल है, उसका बेस वगैरह थोड़ा सा अलग है, थोड़ा डिजाइन अलग है, लेकिन बेजललेस है। आईपीएस पैनल के साथ में ही 24 इंच के अंदर आपको मिल जाएगा 8500 रुपए में। Amazon पर जो आप देख रहे हैं वो मॉडल थोड़ा सा अलग है, वो ज्यादा खूबसूरत दिखाई देता है क्योंकि उसका स्टैंड वगैरह थोड़ा सा मॉडल लुक देता है। ये जो है 24 इंच के अंदर है, लेकिन ये भी 8500 में ही है, Flipkart पर है। इसका जो बेस है टेबल पे थोड़ा सा स्पेस लेता है, थोड़ा सा ओल्ड लुक के जैसा दिखाई देता है, लेकिन दोनों का ही अपना अलग अलग जो है इमेज है, अपना अलग अलग लुक्स है, दोनों ही अच्छे हैं। जो आपको सूट करता है उसको बाय कर सकते हैं, लेकिन इन सब की कलर एक्यूरेसी वगैरह बहुत अच्छा होता है।
उसके बाद जो है हम आ जाते हैं MSI के अंदर। MSI Pro PM 242 full HD के अंदर 24 इंच के अंदर ये बहुत ही फेमस मॉनिटर है, क्योंकि इसका बेजल बहुत ही कम होता है। मात्र नौ हज़ार नौ सौ रुपये यानी कि दस हज़ार रुपये में करीब करीब ये आपको मिलेगा। चूंकि करीब करीब सौ रुपये, एक सौ एक रुपये कम है तो दस हज़ार के अंदर ही आ जाएगा। बेजल बहुत ही कम होता है और बड़ा ही अच्छा कलर एक्यूरेसी होता है। इसके अंदर भी फीचर बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा। आईपीएस पैनल के साथ में ही है, H D M I V G A port के साथ में ये आता है। और बाकी ये सब जो है एसआर को छोड़ करके सारे के सारे वॉल पे माउंट हो जाएंगे, ये आपको क्लियर है, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये अगर जिनका बजट दस हज़ार के आसपास बन रहा है वो इसको बाय कर सकते हैं। लेकिन यही चीज़ अगर आप Flipkart से लेते हैं सेम मॉडल तो ये आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे करीब नौ हज़ार रुपये का मिल रहा है। एक हज़ार रुपये का यहाँ पर डिफरेंसेस आपको पड़ जा रहा है। तो ये चलता रहता है Amazon और Flipkart का, दोनों पर ही आप एक बार देखें जहां पर सस्ता मिल रहा है वहां से आप बाय कर सकते हैं। और साथ में ही जो है आप यूट्यूब स्टोर को चेक करना ना भूलें, कई बार इन दोनों से भी सस्ता जो है वहां पर आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से थे। अगर आपको Video Editing करना है, ग्राफिक डिजाइनिंग करना है, दुकान है, ऑफिस है, कहीं भी लगाना है, तो इनमें से कोई सा भी अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप जो है बाय कर सकते हैं मॉनिटर। सारे मॉनिटर हमारे बहुत ही सेलेक्टेड मॉनिटर हैं। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।